मुझे कहने में बड़ा पोई संकोच नहीं है कि उत्तर प्रदेश में अब बोली लगा के दलीतों की हत्या होने लगी यहां की जो घटना है वो बहुत ड्रावनी है किस तरह से चैलंज करके एक बाइस साल के बच्चे की हत्या कर दी गई उसके माबाप ढूंडते फिरते रहे थाने के संबंदित अधिकारियों ने लापरवाई बढ़ती जिसके कारण आज वो बेटा हमारी बीच में नहीं और तो और जो आरोपी था उसको इतना समय मिला कि उसने अराम से सरेंडर कर दिया पुलिस को गिरफतार नहीं कर पाई यह पुलिस का इतना बड़ा फेलियर है उसके साथ और वो सातिर इतना है जिसको जुनेल बताय जा रहा है वो इतना सातिर है कि उसने पांच अन्य लोगों के नाम ले दिये कि यह मेरे साति थे बाद में पुलिस का जानकारी में अपनी जो कारवाई है अपनी जाच में मानना है कि यह पांचों लोग उसमें नहीं थे यह उसने किसी और मंचा से दिये इसका मतलब वो एक सातिर अपरादी है जिसने स करतववे के प्रति जिम्मेदारी निर्माएं नहीं किया उनके सख और थानों में गरीबों के साथ जुल्म हो रहा है वह जुल्म करने वाले लोगों पर कारवाई होना आसान हो जाए और सभी अरिकारियों के इसकी मांग की है परिवार की शुरक्षा की और साथ साथ उसमें जो सनलिफ और लोग हैं जिनका पुलिस द्वारा भी बताया गया कि और भी लोग उसमें सामिल है उनको भी जो है जल्दी जल्दी जानकारी करके और उनको भी सक्षे सक्ष सजा जो है मिले उनको गिरफतार किया जा लापर्वा अधिकारियों पे कारवाई हो ऐसी हमने मांग की है इसके अलाव भी बहुत सारी घटना है जैसे एक मामला संग्यान में आया है जो नसा मुक्ति केंदर का है कि उसमें दूथरी हत्या हुए पीट-पीट के हत्या की गई है उसमें भी और कई ऐसे मामले जो यहां क SSP को और यहां के जिले के अधिकारियों को हमने बताए हैं तमाम तरह से ऐसा लगता है कि उत्तर प्रदेश सरकार में गुंडों को खुली छूट मिल गई है कि वो कमजोर वर्के लोग का जितना चाहिए दमन करें और उन पर कोई कारवाई नहीं होगी हम यह उम्मीद करते की तो हमें अपने लोग के संडक्षन के लिए एक बड़ा मोर्चा जो है जिले जिले वाई निकालना पड़ेगा हम किसी भी कीमत पर जुम जाते बरदास नहीं करेंगे और गुंडों को सजा मिले इसके लिए हम लगतार संगस्ट करते रहेंगे हमारी यह मांग भी है कि ल लोगसभा में भी और लोगसभा के बाहर भी आपको आस्वस करता हूं कि उत्तर प्रदेश के और देश के दलित पिछडे मुसलमान आदिवासी तमाम महिलाओ किसानों मद्दूरे के मुद्दों को बड़ी मुखरता से हम पार्लेमेंट के अंदर भी और पार्लेमेंट के अंदोलन करेंगे संगार्ज करेंगे भले हमें हम लोगसभा के सज़से बन गए हो लेकिन हम सड़क की संगार्ज का रास्ता नहीं छोडेंगे क्योंकि जब सत्ता तानासा हो जाएगी या सत्ता एंकारी हो जाएगी तो सड़क का रास्ता ही गरीबों के नियाय के दरवाज उनी को काम करना है हम उनको प्रयाब समय दे रहे हैं और हमने अपने लोगों को भी कह दिया है कि अगर इसके बावजूद भी लीपा पोती हुई यह हमारी बात को नहीं माना गया तो फिर हम किसी भी कीमत पर पिछनी अटेंगे इस बार जो अंदोलन होगा और अंदोलन पारक में नहीं होगा और ब्राबर में बेटेंगे दोम में जहां हमारा पिरिद परिवार बैटेगा अगर हमारे पिरिद परिवार के आशू निकलेंगे तो यहाँ के अधिकार्योगा पसीना भी वहीं छुटेगा इस बात का भी हम आस्वासन देते हैं मैं अस्पर्ष करता हूँ कि वो एनिस्चित काली आंदोलन हमारे नित्त में होगा अगर यहां का परसासन और यहां की पुलिस इसी तरह से लापरवाई करेगी तो यह आंदोलन बहुत जल्थ होगा मैंने अपने लोगों से यह आगरे किया है कि यह लोग भी बहुत मजबूत हैं पहरेदार हैं और महापुर्षों के मिशन को आगे बढ़ाना चाहते हैं आज इन्होंने अपनी शक्तिवल से यह भी इस्पस कर दिया है कि अब यह किसी से जुकने वाले नहीं है और डरने वाले नहीं है तो मैं मानता हूँ कि आने वाले जो उफचुनाव है जो खैर का प्रस्तावित उफचुनाव है मैंने के अंदर होना है मैंने इनसे मांग भी की है कि सिरफ जंडा और नारे से आगे बढ़के अब ये उस विदानसभा की बूत कमेटी सेक्टर कमेटी विदानसभा कमेटी तयार करने और एक एक वोट भाईचारा बनाके आजास समाज पार्टी के समर्थन में लेकर आएं और जो आवाज तिस तरह नोने दिली में अपनी वा हैं मंतर जी खड़े हैं और प्रदेश अध्यक जी और जिले के मंदल के लोगे इनका फैसला में तो वरकर देखे मैं मानता हूं कि यहां के जो एससपी हैं मैं उनको पहले से जानता हूं एक अच्छे अधिकारी है मैं से यह भी उम्मीद करता हूं उन्होंने मुझसे बता क्योंकि नया होना बहुत जरूरी है दिखना बहुत जरूरी है कहीं भी अगर हमें अपने इस्तर पर लगा तो फिर हम फिर इस संगर्श को आगे बढ़े हैं क्या कहेंगे आप बदाई हो